आज का टॉफिक है JSA, Job Safety Analysis, काम सुरक्षा विशलेशन, तो JSA जो होता है, उसको किसे कहते हैं, डिफिनेशन के अधार पर उसको बोला जाता है, JSA is a written procedure for identify potential hazards and control measures present in each step of the job, काम सुरक्षा विशलेशन, JSA जो है, उसको काम सुरक्षा विशलेशन है, काम के दोरान, होने वाला खत्रा, खत्रा के को बचाव के लिए, जो भी precaution लिया जाता है, जो भी साबधानी लिया जाता है, उसी को JSA बोला जाता है, ये job safety analysis जो बनता है, कोई भी काम चालू करने से पहले, side चालू करने से पहले, कितना तरह का काम होगा side में, वो काम दिया रहता है, उसको बोला जाता है, job identification, क्या काम होगा, क्या काम होगा, तो उसके लिए मान लो जो welding होगा, तो welding होगा, तो welding में क्या क्या खत्रा है, उसमें उसके बार काम में होने वाले खत्रा और प्रिकोरशन देखा जाता है तो तो चुनना है कि स्सक्राइब का काम चलेगा उसको चुनना है वो चुनने के तरीका क्या है उसमें आता है डबलू एच क्वेश्चुन आता है What way or how he to... क्या काम होगा तो वेल्डिंग होगा कहा काम होगा तो चल्वी टेंक में होगा कुल सा उक्यूमेंट लगेगा तो उसमें वेल्डिंग मसीन लगेगा और कैसा उक्यूमेंट लगेगा तो ग्रेंडिंग मसीन लगेगा तो उसमें यह बताया जाता है कितना आदमी उसमें है य क्या-क्या इकुम्मेंट यूज कर रहा है, जैसे क्यों ये बताया जाता है, ये खुटी यहाँ पर गार देगा खुटा, अगर दोस आदमी है, तो दोसे आदमी को उस खुटा से खुटी से चोट लगेगा, अगर एक सो आदमी है, तो एक सो आदमी को चोट लगेगा, एक ग उसके बाद आजाता है job analysis काम का बिस्लेशन करना कौन सा काम है मालों welding है तो welding में क्या है welding के बाद है उसमें radiation है आँख में लगने का खत्रा है electrical shock लगने का खत्रा है इकुमेंट से खत्रा होने का physical खत्रा होने का chance है कि तो यह सब उसमें जयाने जाता आय जो यह कर रहा हूं सब्धायर जाता है मौननों सट्रिंग करे सशागा शिर्ट जा करें गए नहीं करेंगा पहले किया करे गा वोड मेंकिंग करेंग उदार योडिंग sigu मणा करेंग उसके बाद आजाता है अप खत्रा को पहचानना जरूरी है किस टाइप का खत्रा है क्या क्या खत्रा है उसमें तो खत्रा में देखा जाता है six direction और फजार देखा जाता है छे दिशा देखना वैसे हम लोगों के मताविक चार ही दिशा होता है उत्तर, दच्छिन, पूरब, पच्छिन लेकिन conceptual line में छे दिशा होता है एक नीचे भी और एक उपर भी look down नीचे देखो नीचे ये देखो जो हम गिरने बाले तो नहीं है look up उपर देखना है, उपर देखना है हमारे उपर कोई material तो गिरना बला नहीं है आगे में कोई खत्रा तो नहीं है पीछे में तो कोई खत्रा तो नहीं है दया में खत्रा तो नहीं है और भया में खत्रा तो नहीं है उस खत्रा का विसलेशन एक और उसको खत्रा को पहचनना जरूरी है जो किस टैप का खत्रा है वैसे खत्रा को पहचनने का और एक तरीका होता है जैसे होता है फिजिकल हायार्ड हमको जो भी चोट लगेगा वो फिजिकल हायार्ड में आजाता है उसके बाद होता है इलेक्टिकल हजार इलेक्टिकल से जो भी खत्रा रहेगा इलेक्टिकल से सोक लग सकता है तो एक खत्रा हो गया उसके बाद बैलोजिकल हजार आजाता है कहीं पानी जमा है उसमें डेक्टिडिया बैडास कीरा फैल जाता है उसके बाद जैसे वहां तुम लोग किभींद होता है वो खाने वजा अंद क्या करेगा चाबल फेक देगा वही बगल में अगर फेकेगा क्या होगा उसमें कीरा फैलेगा कि नहीं फैलेगा दो फैल जाएगा तो वही हो गया बैले जुकर हजाज उसके बाद आजाता है मेकेनिकल हजाज मेकेनिकल हजाज वह हो है मेकेनिक जो भी समान चलाएगा जैसे ग्रेंडिंग मशीन चलाएगा कटिंग मशीन चलाएगा तो क्या होगा उसमें गार्ड लगा हुआ रहता है वह आगया मेकेनिकल हजाज में हो गया उसके बाद हो जाता है इर्गोनोमिकल हजाड हो जाता है इर्गोनोमिकल हजाड उस हजाड को बोला जाता है जिसमें आदमी काम करता है तो काम होता है दो तरीका खड़ा हो करके होता है कि बाइट करके होता है और इर्गोनोमिकल में क्या होता है कहीं कहीं एसाभी करके काम करना पड़ता है कहीं की। चलाते चालाते पूसरीर दर्ध करने लगता। लिएक किसाके हादş्पी क्या से investir मेफ डर्ध करने लगता। यह सकता है कि से सैंठ होने वाले गरवरी, और समझ वह हो गयामš fruit दौर्ध Сबत, यहाद रोदे दिद्ल경, और दूब पेर को कातना यह सवाता है इंभर्मेंट्र हजार नो फूर किंग हट हाइड होगा व्यूहर गिरने का खत्रा होता है वेल्डिंग किस टैप का काम होगा तो उसको चुनना जरूर यहामारा कौन सा काम चलेगा एक्टीबिटी सब एक्टीबिटी उसको उसके काम को पाचानना जरूरी है, उसके बाद उसमें होने मेले हजाद, खत्रा को पाचानना जरूरी है, उसमें क्या क्या खत्रा हो सकता है, और वो खत्रा से बचाओ के लिए, उसमें श्यप्टी प्रिकोशन जो लिया जाता है, वो श्यप्टी को प्रिकोशन लेने के प्राव करने से उता है अगर हजार नहीं दूर हुआ उसको और एक्स्ट्रा लिया जाएगा सफ्ली पको सब्सक्राएं जाता है कि वहीं को जीरो परसेंट कर दिया जाता है खत्रा कुछ नहीं बचता है यह एक ऐसा लिखी दस्ताबेश होता है जो काम चालू होने से पहले वो बनाया जाता है, उसका स्वर्थ का अधमी का साइन होता है, और safety person जो है उसका अलग sign होता है उसी के आधार पर हम लोग यहां पर काम कर रहे हैं और यह इसलिए बनाया जाता है जो उसके आधार पर हम लोग काम को करना है वो नियम एक कानूनी दस्तावेज है जो उसके आधार पर हम लोगों को चलना है तो इस तरह से इसको job safety analysis काम सुर तो आदमी गिरेगा नहीं गिरेगा लेकिन अगर आदमी प्लेटफार्म नहीं बनाएगा, वो इसे कहीं पर खड़ा हो जाएगा, जैसे सरकास में नहीं होता है, सरकास में क्या करता है, यहां से खुदता है, एक उधर से खुदेगा, और वो क्या करेगा, एक पर लटक लेगा, यह जो खुदने वाला है, उसका पाइर पकड़ लेग और उसको पैसा भी मिलेगा हाजरी बिक टूटेगा हाथ पहुँ भी तुटेगा तो गर्वरी नहीं करना है